वी द पीपल, हम भारत के लोग समण संघ में ज़मीन पर मीटिंगें होने लगी हैं क्योंकि कोरोना लगभग ख़त्म है। तो लोग बहुत तेज़ी से आपस में मिल रहे हैं और अलग अलग ज़िलों में अलग अलग मीटिंग अलग अलग राज्यों में अलग अलग मीटिंग लोग आपस में कर रहे हैं। इस मीटिंग में कुछ नियम बनाए गए हैं, जैसे अपना खाना खुद लेके आना होता है और अपने साथी के लिए भी दो पराठे, यानी कि चार पराठे अगर आपने खाने हैं या ज़्यादा खाने हैं तो आप अपने पराठे लेके आएँ और दो पराठे एक्स्ट्रा अपने साथी के लिए लेके आएँ जो दूर से आ रहे हैं, सुबह सवेरे चले हैं और जो अपना खाना नहीं ला पाए या जो बीच में से कहीं अचानक आ रहे हैं जिनका खाना साथ नहीं है तो खाना अपना लेके आना होता है अचार के साथ। सब लोग मीटिंग के बाद मिल बैठकर उस खाने को आपस में मिलाकर इकट्ठा कर कर खाते हैं। एक नियम और भी है वी द पीपल समण संघ का कि जगह वो चुनते हैं जो फ्री की हो। कोई Ambedkar भवन, कोई कबीर भवन, कोई रविदास भवन, कोई वाल्मीकि मंदिर, कोई गाडगे भवन, कोई सतनामी भवन, कोई ऐसा स्थान जहाँ पंचायत का हो या कोई खुला हुआ पार्क। और अगर कहीं पैसे की जगह लेनी भी हो तो सारे मिलके उसमें चंदा करके इकट्ठा करके वहीं हाथ के हाथ पैसा उसका जमा कर देते हैं। किसी एक व्यक्ति पर जोर नहीं पड़ता, अमूमन तो फ्री की कोशिश करते हैं। तो इस मीटिंग के लिए दूर दूर तक आना जाना भी पड़ता है। आना जाना मतलब है जैसे मुरादाबाद में अगर मीटिंग है और दिल्ली से लोग जाने हैं, हापुड़ से जाने हैं, गाजियाबाद से जाने हैं, या रामपुर से आने हैं, या बुलंदशहर से आने हैं, या अलीगढ़ से आने हैं, तो लोग अपना अपना वाहन इस्तेमाल करते हैं और आते हैं, या बस या ट्रेन में आते हैं। दूर से भी आते हैं, लखनऊ वगैरह से, महाराष्ट्र से, यहाँ से भी लोग आते हैं। सबकी इच्छा है, जैसी इच्छा है वो आ सकते हैं। तो इसका एक नियम है, वो नियम है किराए को साझा करने का, किराया आपस में बांटने का, पेट्रोल और डीजल का जो खर्च हो रहा है उसको आपस में देने का, और टोल टैक्स में जो पैसा लग रहा है उसको आपस में बांटने का। इज़राइल एक देश है जो बहुत छोटा सा है मगर बहुत कामयाब देश है। अगर ये कहें कि इस छोटे से देश का पूरी दुनिया पर राज चलता है तो कोई अतिशयोक्ति नहीं है, क्योंकि ये छोटा सा देश है मगर पूरी दुनिया की सारी कंपनियां अधिकतर इसी के पास हैं। और ये इतना रिच देश है कि आप उसको सोच नहीं सकते। हर कंपनी में इसकी कंपनी होती है, हर जगह इसके आदमी होते हैं, हर जगह ये पॉलिटिकल पार्टी में दबंग रूप से अपना नेतृत्व करता है। यहाँ तक कि पूरा अमेरिका भी इजराइल के इशारे पर चलता है।
यहूदी लोग रहते हैं वहाँ। तो उनका एक बहुत पेटेंट और बहुत ख़ास नियम है। अगर आप हिमाचल प्रदेश में जाएंगे या जे एंड के में जाएंगे तो आपको वहाँ इजरायली युवक और युवतियाँ, यानी लड़के और लड़कियाँ मिलेंगे, जो वहाँ ग्रुप बनाकर रहते हैं और वो घूमते हैं। इस बात को ध्यान से सुनिए कि वो कैसे रहते हैं और कैसे, क्योंकि इसराइल के अंदर हर एक लड़की की और हर एक लड़के की मिलिट्री की ट्रेनिंग अनिवार्य है। तो उनको भत्ता मिलता है जो लगभग हज़ार डॉलर के आसपास, सात सौ, आठ सौ, हज़ार डॉलर के आसपास महीने का होता है, जो काफ़ी होता है। भारत से इनकी खास दोस्ती है, क्योंकि ऐसा बताया जाता है कि यरूशलेम से जो बारह कबीले आए थे, उनमें तीन कबीले भारत में स्थापित हो चुके हैं और उनकी जनसंख्या काफ़ी ज़्यादा है। तो इसलिए उनकी मैत्री बहुत ज़्यादा यहाँ चलती है। उनका वीज़ा बहुत आसानी से मिल जाता है। मेरे साथ वीज़ा उनका ऑन लैंड है, यानी कि जैसे ही आप लैंडिंग करेंगे, जैसे ही आप इंडिया में आएंगे, आपको वीज़ा मिल जाएगा। वीज़ा ऑन डिमांड उनका मिलता है, ऑनलाइन वीज़ा है। तो यहाँ वो लोग आते हैं और कुछ लोग बताते हैं कि वो चरस के लिए भी आते हैं, क्योंकि हिमाचल प्रदेश के उस एरिया में चरस की स्मगलिंग ज़्यादा होती है। तो ये कैसे करते हैं? ये एयरपोर्ट पर मिलते हैं। एयरपोर्ट पर मिलने के बाद में ग्रुप बना लेते हैं और वहाँ से एक सस्ती सी टैक्सी जो महिंद्रा की टाटा की होती है, बेकार सी जोंगा टाइप की, उसको करते हैं, जो इनको हिमाचल प्रदेश में छोड़ती है। वहाँ ये एक कमरा लेते हैं जो 200-300 रुपये रोज़ पर होता है, जो गांव के लोगों का कमरा होता है। एक कमरे में छः छः सात सात आठ आठ लोग शेयर करते हैं और बहुत सस्ते में रहते हैं। खाना कैसे खाते हैं कि अगर ये एक दुकान पर जाकर दो अंडे का आमलेट और चार ब्रेड लेते हैं तो उसको बराबर बराबर खाते हैं और फिर बराबर बराबर पैसा देते हैं। ये सारी जितना भी खर्चा करते हैं, जो भी करते हैं, शेयरिंग में बराबर बराबर करते हैं। जिसका जितना हिस्सा आता है वो बिना कहे देता है। उनकी ये प्रैक्टिस है, उनका अभ्यास है। उनको कहना नहीं पड़ता कि भाई इसकी पेमेंट मैं दूंगा या आप देंगे, वहाँ पेमेंट का कोई झगड़ा नहीं है। इसलिए उनकी दोस्ती बहुत लंबी चलती है और वो बहुत तेज़ी से आपस में दोस्त हो जाते हैं और शेयरिंग करने से उनके खर्चे बहुत कम हो जाते हैं। कैसे कम हो जाते हैं? जैसे दिल्ली से मुरादाबाद मीटिंग में जाने के लिए या अमरोहा मीटिंग में जाने के लिए या गुड़गांव मीटिंग में जाने के लिए या लुधियाना मीटिंग में जाने के लिए या सिरसा मीटिंग में जाने के लिए दिल्ली से कुछ लोग जाना चाहते हैं। तो अगर वो अपने किराए से जाएंगे तो उनको बस करनी पड़ेगी, टाइम ज़्यादा लगेगा, परेशानी होगी। और अगर वो अपनी गाड़ी से जाते हैं तो पेट्रोल बहुत महंगा है, तो तीन चार हज़ार का खर्चा एक गाड़ी पर आएगा। तो अगर वो एक गाड़ी में चार या पांच लोग बैठ जाते हैं और बिना कहे अपना शेयर दे देते हैं, तो ये इसराइल की नीति, इसको अमेरिकन जो पॉलिसी है वो भी बोलते हैं। तो इसमें सबका फ़ायदा होगा, क्योंकि पाँच लोग अगर जाते हैं टैक्सी में और वो बिना कहे अपना हिस्सा दे देते हैं, जैसे दो सौ रुपये टोल के लगे और आने जाने में तीस लीटर पेट्रोल लगा, तीन हज़ार का पेट्रोल और दो सौ रुपये तो बत्तीस सौ रुपये लगे। अगर वो पाँचों डिवाइड कर लेते हैं तो छः सौ तीस चालीस रुपये इनके हिस्से में आते हैं। उससे क्या फ़ायदा होता है? बस के किराए में कार का आनंद लेते हुए आप आएँगे जाएँगे, साथ में ग्रुप में रहेंगे तो सुरक्षा और सेफ्टी रहेगी, जल्दी पहुंचेंगे, जल्दी आएँगे और आपको एक बहुत बढ़िया दोस्ताना और प्यार भरा और एक ग्रुप का और एक पारिवारिक और समाज का माहौल भी मिलेगा। तो इस नीति को वी द पीपल समर संघ, हम भारत के लोग क्लियर तरह से अडॉप्ट करने के लिए आपको कहता है कि आप जब भी आए जाएँ बिना कहे अपना खर्चा दे दें, या जो भी व्यक्ति कार लेके जाता है वो अनाउंस कर दे, ग्रुप पर अनाउंस कर दे, व्हाट्सएप पर अनाउंस कर दे कि मैं अपनी कार लेके जाऊंगा, मेरी कार का इतना खर्चा है, जो लोग जाना चाहते हैं वो शेयर कर सकते हैं। तो जैसे तीन लोग जाते हैं तो तीन में डिवाइड हो जाएगा, दो जाते हैं दो में डिवाइड हो जाएगा, अगर पाँच हो जाते हैं तो वेल एंड गुड है, बहुत अच्छी बात है। और ये पॉलिसी और ये नियम हमेशा के लिए बना लें जब तक हम भारत में एक साथ रहेंगे। यानी कि ये हमारी पॉलिसी डिवाइड की और डिवाइड करके शेयर करने की, डिवाइड एंड शेयर, ये बहुत अच्छी पॉलिसी है। इससे कभी किसी के ऊपर कोई वजन नहीं पड़ेगा। इसका एक फ़ायदा ये होता है कि अगर आपने गलती से कार ले गए और आपने सारा खर्चा खुद उठा लिया तो अगली बार आप कार लेकर नहीं जाएंगे, क्योंकि चार हज़ार रुपया तीन हज़ार रुपया खर्च होता है, एक आदमी अफोर्ड नहीं कर सकता। तीन चार मीटिंग में जाएगा तो उसके सोलह सत्रह अट्ठारह हज़ार रुपये खर्च हो जाएंगे। सैलरी में से इतना पैसा देना मुमकिन नहीं है। और बेशक किसी के पास पैसे हो भी और दे भी सकता है, देना भी चाहता है तो नहीं लेना चाहिए, क्योंकि उस व्यक्ति का कहीं ना कहीं एक अधिकार हो जाता है कि मेरी गाड़ी में आए, मेरी गाड़ी में गए, मैंने खर्चा उठाया, तो उसकी बात भी कहीं हो सकता है माननी पड़े आपको या आपकी निगाह झुकी रहेगी। मगर अगर आप सामाजिक काम में अपना हिस्सा और अपना खर्चा पूरा देंगे, अपना समय पूरा देंगे, तो आप गर्दन उठाकर जिएंगे, स्वाभिमान के साथ जिएंगे, मान सम्मान के साथ बात करेंगे। कार में जब बैठेंगे तो आपको उस कार में बराबर का एक सम्मान का अनुभव होगा, किसी के ऊपर नहीं रहेंगे, उससे आपका संघ आगे बढ़ेगा। अगर आप बराबर का खर्चा नहीं करते हैं या नहीं कहते हैं तो आपका संघ खत्म हो जाएगा। अधिकतर संगठन इसीलिए खत्म हुए हैं क्योंकि एक आदमी सवारी ढोता है, लेके जाता है, अगली बार वो जाता नहीं है तो लोग जाते नहीं, जो एक बार जाता है वो अगली बार जाता नहीं। इससे होता क्या है कि लोग जाना ही बंद कर देते हैं और वहाँ फिर लोग नहीं जाते। तो फिर कैसे करते हैं लोग?
फिर उल्टा सीधा पैसा इकट्ठा करते हैं चंदे के रूप में, जो संगठन चलाते हैं वो लोग। फिर बस का किराया देते हैं, फिर बस में सवारियाँ भरते हैं, फिर सवारियों को भी पैसा देते हैं। ऐसा माना जाता है कि पाँच सौ रुपये पर दिहाड़ी पर सवारी और खाना मिलता है जो बस में लोग आते हैं। और वो जो लोग आते हैं, कोई जानकार तो होते नहीं है, वो तो एक लेबर टाइप के लोग होते हैं कि आज उन्होंने कहीं काम नहीं किया तो यही काम है, घूमना फिरना भी हो गया, पाँच सौ रुपये मिल गए और खाना भी मिल गए। और जो उनको लेके जाता है उसका ये काम हो जाता है कि उसने एक संगठन किया, वहाँ बहुत सारे लोग आए और उस लोग के आने के दम पर वो कोई राजनीतिक टिकट वगैरह प्राप्त कर लेता है। और फिर टिकट मिलने के बाद जब वो M L A M P बन जाता है तो फिर वो पैसा वसूल करता है सरकारी योजनाओं से, सरकारी लोगों से और भी पब्लिक से, और अल्टीमेटली इसका नुकसान बहुत ज़्यादा होता है। तो लंबे समय तक नुकसान ना हो, संघ लगातार चलता रहे, वी द पीपल, हम भारत के लोग लगातार चलते रहें। इसलिए इस शेयरिंग पॉलिसी को, इस बंटवारे की पॉलिसी को, इस बांट कर चलने वाली पॉलिसी को सभी को अडॉप्ट करना है। कोई पैसा ले या ना ले, मगर आपने पैसा देना है, जबरन देना है, ज़बरदस्ती देना है। भाई आपके तीन हज़ार रुपये पेट्रोल डीजल खर्च हुए, हम पांच लोग हैं, छः सौ रुपये आए, ये लो अपना छः सौ रुपया। अच्छा हो कि उसको पहले ही पैसा देते हैं जब वो पेट्रोल डीजल पड़वाए, या गाड़ी में बैठने से पहले बता दें या फ़ोन करके बता दें कि जी हम शेयरिंग करेंगे, क्योंकि इससे आपकी इज्जत बढ़ जाएगी और जो ले जाने वाला है वो आपको हौंस कर खुश होकर लेके जाएगा, क्योंकि सभी की इच्छा जाने की है। जब किसी पर जोर नहीं पड़ेगा, सब अपना खर्चा खुद उठाएंगे, तो संघ को बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता, वी द पीपल को आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता, हमको इकट्ठा होने से कोई नहीं रोक सकता। भाईचारा बहुत तेज़ी से बढ़ेगा, बहुत तेज़ी से हम आएंगे जाएंगे, बहुत तेज़ी से लोगों से मिलेंगे। ये मिलकर बांटकर शेयर करने की जो पॉलिसी है, ये इसराइल जैसे छोटे से कंट्री को बहुत शक्तिशाली बना चुकी है। अमेरिका भी इसी कंट्री पर चलता है। मुझे अच्छी तरह याद है जब मैं हॉस्टल में था तो मैं और मेरा जो पार्टनर था, आजकल वो अमेरिका में है, मेरा दोस्त है, तो हम उस समय ब्रेड आती थी एक रुपये पैंतीस पैसे की, हम एक ब्रेड लेके आते थे तो हम बाकायदा हिसाब लिखते थे। कोई कितनी ब्रेड खाए इसका कोई चक्कर नहीं होता था, मगर हिसाब लिखा जाता था पूरे महीने का, और पूरे महीने में जितना खाने पे खर्चा होता था, दूध पर घी पर जितना खर्चा होता था, उसको महीने के आखिर में हम आधा आधा पे कर देते थे। कोई खर्चा करे हिसाब रहता था, मगर आना पाई का हिसाब रहता था। वो दोस्ती मेरी आज तक भी मेंटेन है सारी की सारी, क्योंकि मैंने हमेशा अपना खर्चा खुद उठाया और लोगों को भी ये सलाह दी कि आप अपना खर्चा खुद उठाइए, इससे आप किसी के ऊपर बोझ नहीं बनेंगे, कोई आपके ऊपर बोझ नहीं बनेगा। कोई आपको शर्मा हजूरी में कहे जी कोई बात नहीं भाई साहब रहने दो मैं दे दूंगा, हम तो किसी से पेट्रोल का पैसा लेते नहीं, हम तो डीजल का पैसा लेते नहीं, हमने तो आज तक पैसा लिया नहीं, मगर मन में ये बात रहती है कि सारा पैसा मैंने खर्च किया, मन में ये बात रहती है कि सारा पैसा उसने खर्च किया, मन में ये बात रहती है कि हमने अपना खर्चा खुद नहीं किया, मन में ये बात रहती है कि हम किसी के ऊपर बोझ बन गए, हमारी निगाह झुक जाती है और उसका नुकसान ये होता है कि हमें जाने अनजाने में उसकी कोई गलत बात भी माननी पड़ती है या चुप रहना पड़ता है, क्योंकि हमने उसकी रोटी खाई है, उसका पेट्रोल खाया है, उसका डीजल खाया है, उसके एहसान के तले दबे हैं, हम अपनी बात को खुलकर उसके सामने नहीं कह सकते। और कहीं अगर झगड़ा हो गया, आपस में मन मुटाव हो गया, तो फिर वो सारी बात कह देगा कि मैंने अपनी गाड़ी में इनको ढोया, मैंने इतना पेट्रोल खर्च किया, मैंने इतना डीजल खर्च किया, मैं इनको रोटी खिलाता था, मैं इनको चाय पिलाता था, मैंने इनको ऐसा किया, मैंने इनको वैसा किया और आज ये मेरे को ऐसे बोल रहे हैं। उस स्थिति से बचने के लिए और संघ को आगे बढ़ाने के लिए शेयरिंग पॉलिसी में ये भी जोड़ा जाता है कि आप आने जाने का खर्चा खुद उठाएं, गाड़ी एक रखें और गाड़ी में जितना पैसा किसी का खर्च होता है उसका आधा पैसा दे दें। उससे सभी लोगों को बहुत आराम और बहुत सुविधा होगी और संघ बहुत आगे तक जाएगा और हमेशा संघ मजबूत रहेगा। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।